अभी हम लोग आज स्टार्ट करेंगे एंटिटी रिलेशन्शिप डाइग्राम या इयार मॉडल बोलते हैं इसको डीबेमेस का जो सेकेंड यूनिट का पार्ट है इयार मॉडल पढ़ेंगे हम लोग और साथ ही साथ हमको यह देखना है कि अभी हमारे पास कितने लोग आ गय कर रहा हूं सभी को म्यूट कर रहा हूं थोड़ा साथ मतलब मैं अटेंडेंस टाइप कर लूँगा तो बताना आप लोग आयों कि निया स्पीकर अन करके बताना अधिता शर्मा हवाज आ रही है यस सर अजे कुमार यस सर अजे कुमार वेजिट सार ठीक है जस्प्रीद कौर जस्प्रीद कौर हवाज आ रही है अब सक दरल निया जोति चौादरी जोति चौदरी म peripherाना नीय जोटि सिंह आ हाज अजा रही है जोति सिंहा है मैंने सभी को म्यूम है आपको बोलने के लिए कि इपना माइक अन्म्यूट करना होगा फिर आप बोलोके आउसिनाई देगी है अभी सभी लोग म्यूट हैं मैं जिसका नाम ले रहा हूं जोतीसिन आवाज आ रही है खुशी आवाज आरीया है प्रिश्य हवाद जाती है याय या प्रोटे है चमीली साहूँ यह सूर नागेश्वर नागेश्वर साहूँ हवाद आ हरी है नागेश्वर साहूँ अपने speaker जो mute है, उसको आप अन करो रवी प्रकाश बगेल कि यह सब्सक्राइब करते हैं अभी मैं सभी को म्यूट कर रहा हूं अभी हम लोग टॉपिक स्टार्ट करेंगे डी एम्मेस का सेकेंड यूनिट का टॉपिक है सब्सक्राइब करते हैं अभी मुट कर रहा हूं आप लोग भी मुट रहेंगे जब तक मैं पढ़ाओंगा फिर डाउट सेशन जब चालू होगा तो मैं अपसे अन्मुट करके डाउट क्योंगे गार है तो हम लोग यूनिट 2 स्टार्ट करते हैं यहार मॉडल यहार मॉडल करेंगे यूनिट 2 मैं डाइग्र यहार मॉडल जो है आप लोग क्यों बनाते हैं DBMS में इसका क्या रोल है और क्या importance है यह हम देखेंगे आज सबसे पहले मैं बताता हूं कि जो database management system है इसमें एक database तयार किया जाता है जिसमें हम data store करके रखते हैं data जो है वो structured form में store होता है table के form में store होता है row और column के रूप में store होता है उसके लिए मां ठरिशा तो उसके लिए हमको एक design तयार करना होता है मैं एक example से आपको बताता हूं अगर मैं आपको बोलो कि मेरे लिए बील्डिंग बना दीजिये तो आप वैसा बील्डिंग नहीं बना पाऊ कि जैसे मैंने सोचा है अगर मैं चाहता हूँ जैसा मैंने सोचा है वैसे ही building आप बनाओ तो मुझे उस building का एक नक्षा बना के देना होगा diagram बना के देना होगा तब आप आसानी से समझ सकते हो कि मुझे कैसी building चाहिए सेम वैसे ही मैं कर बोलू कि मुझे database बना के दो उसमें क्यों आउट से नहीं अगा तो मैं उसके लिए और डाइगरां माक lamps ने दूंगा कि आप्समज जाओगे कि डिटाबेस में क्या क्या बनाना है तो हम भी चीज को बनाने से तो पहले हम उसका एक नक्षा बनाते हैं चाहे बील्डिंग बनाना है चाहे फुल बनाना और ब्रिद बनाना है तो अगर मैं किसी को बोलता हूं कि मेरे लिए यह यह तो मैं उतने अच्छे से एक्स्प्लेइन नहीं कर पाऊंगा जब तक मैं उसको डाइग्राम बनाके नहीं देता हूं तो इंजिनियर्स जो होते हैं वह इंजिनिरिंग डाइग्राम के थूरु उसको समझाते हैं और जो डेटाबेस का जो डाइग्राम होता है उसको हम ER डाइग्राम के थूरु समझा सकते हैं ER डाइग्राम के अलावा और भी कई मॉडल है लेकिन यह सबसे पॉपुलर मॉडल है ER डाइग्राम तो आगर मैं आपको बोलूं कि एक student का डेटाबेस बनाओं इसमें student के exam का detail होगा student के attendance की detail होगी उसके piece की detail होगी उसके library की detail होगी तो मैं ऐसे अगर बोल के बताओं गा तो उतने अच्छे से आप नहीं बना पाओगे या उतने अच्छे से समझ में नहीं आएगा वो अपके database का graphical representation होता है जैसे building का graphical representation उसका एक नक्षा होता है वैसे ही database का graphical representation जो होता है वो ER diagram या ER diagram होता है और ER diagram जो है वो ER model के अंदर आता है तो हमारा जो theory में topic है वो है ER model clear है? तो हम जो topic पढ़ने वाले ER model है इसमें entity और relationship के बीच में मिला के diagram बनाया जाता है तो यहाँ पर आप देखोगे कि ER model जो लिखा हुआ है यह relationship बताता है दो entity के बीच में और entity का मतलब यहाँ पर सिधा सिधा होता है एक प्रकार से table से अगर मैं बोलूँ कि दो table के बीच में relationship बताओ और एक diagram बना दो तो वो ER diagram के लाएगा और वो ER model के अंदर आता है clear अगला दिखते हैं एक यहाँ पर ER diagram बना हुआ है इसमें student जो है वो एक entity है यहाँ student दिख रहा है यह एक entity है और college भी एक entity है इन दोनों के बीच में relationship बनी हुई है वो कुछ इस तरीके से है study in तो मैं यह बोल सकता हूँ कि student study in college तो student और college के बीच में जो relationship बना है उनके बीच का relationship जो है वो कहलाएगा आपका study in और हर जितने भी आपके entity होती है उनके बीच में हर entity में कुछ attributes होते है तो कुछ निश्चित symbol से ही उनको दिखाया जाता है entity को हमेशा एक rectangle से दिखाया जाता है relationship को हमेशा diamond से दिखाया जाता है और college को हमेशा sorry attribute को हमेशा oval shape से दिखाया जाता है तो for example मैंने आपको ये diagram दे दिया entity relationship diagram मैं बोल रहा हूँ कि आप इसका database बनाईए तो इस सबसब समझ में आ रहा है आपको दो table बनाने है एक student नाम का table बनेगा और एक college नाम का table बनेगा student नाम का जो table रहेगा उसमें तीन column होंगे student ID, student name और student address student address और college नाम का table होगा उसमें तीन दो column होंगे column ID और column name तो मैं इसको आपको Excel में बना के दिखा भी देता हूँ कि इस जो ये diagram से table कैसे बनेगा और कैसे ये diagram को देखके table बनाया जाता है तो पहले हम Excel चालू करते हैं यहाँ पर अगर मैं आपको किसी ने मुझे यह diagram दिया और बुला कि इसका आप वह बनाई है database बनाई है तो इसका मैं सबसे पहला जो table बनेगा वह रहेगा student इस table में रहेगा क्या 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 मैं इसको छोटा कर ले रहा हूँ ता कि दिखाई दे इस student नाम का जो table है इसमें तीन column होंगे stood, stood id, stood name, stood address तो मैं यहाँ पर बनाया और यह आपका blank table ready हो गया तो आप यहाँ पर देख रहे हो कि एक ER diagram को देख करके मैं कैसे student नाम का एक table बना सकता हूँ यह जो entity है वो एक table बनती है और जितने attribute हैं वो आपके column बनते हैं उसके बाद आप इसमें data insert कर सकते हो वैसे ही second table जो है आपका बनेगा क्या नाम से बनेगा second table college नाम से यह college नाम से second table बनेगा यह मैं excel में बना रहा हूँ हाला कि यह dvms औरेकल में बनेगा इसको औरेकल में भी बना के देखेंगे college में जो दो column होंगे पहला होगा call id और दूसरा होगा call name यह हमारा table ready है तो आपने अभी देखा कि कैसे एक ER diagram को table में बदला जा सकता है काफी आसानी से यह आपका ER diagram है जिसमें यह बताया गया है कि दो table बनेगे student नाम के table बनेगा जैसे यहाँ बना हुआ है उसमें तीन column होंगे is to id, is to name, is to address यहाँ तीन column बन गए और यहाँ पर एक college नाम का एक table बना है जिसमें दो column है call id और call name यही चीज़ बताने के लिए अगर मैं आपको इस तरीके से बोलूँ कि मुझे दो table बना के देना है आपको एक table होगा student उसमें तीन column होंगे इस to id, is to name, is to address और college एक table होगा college, call id, call name और उन दोनों के बीच में relationship होगा ऐसा मुझे बताओं तो आप उतने अच्छे से नहीं समझ पाओगे इतना कि इस diagram से समझ में आ रहा है प्लस ये diagram छोटा सा ER diagram है, अगर ये ER diagram में 50 entity होती है या 100 entity होगी तो आपको मैं मुझे बताओंगा आपको रहा confused हो जाओगे लेकिन जो diagram है उसको देख करके आप असानी से भले आपको एक गंटा लगेगा लेकिन आप असानी से एक table 50-60 table create कर सकते हो diagram देख करके तो छोटा table है तो आप मुझे भी बता सकते हो यहां पर यह फिलाल छोटा ही table है दो टेबल है और फांच कॉलम है तो काफी असानी से आप ऐसे भी बता सकते हो लेकिन जब बहुत बड़ा डेटाबेस होता है जिसमें 100 टेबल 500 टेबल होते हैं और 50-50 कॉलम्स होती है तो वहां पर बीना डाइग्राम के काम नहीं होता मुझे आप नहीं बता सकते हो तो इयार डाइग्राम का क्या रोल है वह समझ में आया फिर से में रिवाइस कर रहा अब ही जितना भी बताया उसमझ में आया अन्म्यूट करके बोल सकते हो अच्छिंध में आगे सर्र आगे है समझ में तो चलो हम लोग के इसको अगे स्टार्ट कर लेते हैं तो तो इस सीमा समझ में आया है सीमा, साहु, आए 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 यह देटाए तो हम लोग बढ़ देखे हैं तो हम लोग आगे बढ़ रहे हैं तो आगे देखते हैं, अगे का दो चल रहा है है तो हम लोग रिवाइस कर लेते हैं फिर से हमारा जो टॉपिक है एक पर वो है यूनिट टू डीबी मेंस का टॉपिक ए आर मॉडल एक ऐसा मॉडल है जिसके द्वारा असानी से आप किसी डेटा कर सकते हो पेपर पर या डाइग्राम के तुरू तो इस मॉडल के कुछ नियम है उस नियम को हमको फॉलो करना है फिर आप अपना कोई भी डेटाबेस डाइग्राम सबसे अच्छा एक्जामपल होगा आपके प्रोजेक्ट में डेटाबेस बनेगा ही बनेगा और उसमें इया इयार मॉडल हमें मैं बताना है कि यह डायाग्राम कैसे बनाते यह कि रोल और होते हैं55 इन से speaks और उना पढ़ए और यह यहां पर एक क्षेड़ा मोल्ल और सभाव बने बोलूं तो कुछ इस तरीके से डेटावेस बनेगा या एकसेस में बनाने बोलूं तो सेम डेटावेस में एकसेस में बनाके दिखाता हूं अभी आपको मैं यहाँ पर एकसेस ओपन कर लेता हूं क्योंकि relationship आपको बनाके दिखानी है सबसे में इंपॉर्टेंट चीजा है जो है रिलेशनशिप उनके बीच में मैं एकस नहीं है किसमें मैं आपको एक्सेस में इसी यह डाइग्राम को बना के दिखाता हूं कि एक्सेस में सेम डाइग्राम को कैसे डेटा बेस में करेंगे क्लियर है सबसे पहले मैं MS Access open कर देता हूं इसका दम औरिकल में भी बनाएंगे हारा कि आप प्रैक्टिकल औरिकल में करते हूं लेकिन Access में भी कर सकते हूं इसको सभी हमें database ही है मैं बात और मटेटा बेसी करियेट क करने के बाद हमें इसमें दो टेबल बनाने के बाद है इंग मैं इसको कर दे रहा हूं सबसे पहले मैं प्रियेट में всего में जाओंगा डेवल डिजाइन और मुझे यहाँ पर टेबल बनाना है क्या नाम से स्टू आईडी इसका जो डेटा टाइप होगा वो होगा आपका नमबर स्टू नेम यह होगा टेक्स्ट इसके बाद होगा स्टू एडर यह होगा टेक्स्ट ठीक है यह तीन कॉलम मेरे बने और आप चाहो तो इसका एक स्क्रीन शॉट ले लो मैं एक दो सेकेंड के लिए रोक रहा हूँ इस्टू आईडी बनाया आपने इस्टू नेम बनाया यह तीन कॉलम बनाया जैसी मैं इसको क्लोस करूंगा तो यह पूछे का टेबल का नाम यह तो आपने पहुच रही address को गूछ रह आएगी आपका टेबल का क्या नाम है इस टेबल का नाम मेरा था स्टूडेंट मैंने स्टूडेंट नाम जोन Cand 2025 को अनू कर दिया यहां पर एक टेबल बन गया इस्टूडेंट इसको जब मैं open कर रहा हूं तो तीन column बन गया है जो कि same इस ER diagram के जैसे हैं student नम के टेबल बना इस टू आइडी इस टू नेम और इस टू एड्रेस तीन column पर यानि कि ये वाला हिस्सा हमारा बन के ready हो गया है clear है अब हमको बनाना है college नम का टेबल तो college वाले table बनाने के लिए फिर मैं access में चले जाता हूं create में चले जाता हूं table design में चले जाता हूं college नाम के table में दो column थे call id यह होगा number और call name यह होगा text इसको जब मैं बंद करूंगा तो फिर यह पुछेगा save करना yes इसका नाम होगा college ठीक है तो यहां पर मैंने दो table create कर लिए student इसको open किया ऐसा दिख रहा है और college इसको open किया यह ऐसा दिख रहा है तो अगर मैं इसके साथ में इसको देखूं तो इस er diagram में देखा जाए तो यह student नाम के table इसमें तीन column बने हैं जो कि सेम इसके जैसे हैं और यह स्थय आपे तो सल्गर पर बनाई तो सके बात तो इसके बार इसके बार हम इन दोनों के बीच में relationship बनाना है अब देखते हैं कि MS १ियां पर गाई गई है मैनी टो मैनी relationship है वह इस WIL enjoymentee कितने टाइप का रिलेशन्शिप होता है और सबसे पहले हम यहां रिलेशन्शिप बना के देखते हैं सबसे पहले इसको हम open करेंगे database tool नाम का option रहता है इसमें रहता है relationships यह पर समस्ट प्रेक्टिकल में हमने किया भी था रिलेशन्शिप में जाएंगे दोनों ही table को हमें add करना है यहां दोनों टेबल एड हो गए अब student और college के बीच में क्या relationship है मैं student ID और college ID को बीच में relationship अगर मुझे बनाना है तो इन दोनों के बीच में कुछ common होना चाहिए तो common करने के लिए relationship जब आते हैं और relationship one to many या many to one होता है तो इसमें हमको क्या करना होता है एक कॉलम और add करना होता है और example मैं student वाले में add कर देता हूँ call ID ठीक है call ID बनाने से यह दोनों relationship में आ सकते हैं और किसको मुझे बनाना पड़ेगा primary की क्योंकि primary की और foreign की आपस में ही relationship बनते हैं तो अब मैं इसको save करता हूँ अब मैं जाता हूँ database टूल में relationship में मैं दोनों table add करता हूँ जहां से देखो आप की ना college का जो college ID है वो primary की है और student में भी college ID है यह दोनों आपस में जूडेंगे अब यहां पर relationship create हो रहा है यह one-to-many relationship है जैसे आप create करोगे तो one-to-many relationship का नाम भी देगा यह इस तरीके से relationship create हो गया है relationship create करने के लिए हमें दो चीजों की जरुवत करती है दोनों table में कोई एक चीज common होनी चाहिए जैसे इसका जो column आइडी है और यहां पर भी sorry College आइडी है और यहां पर भी college ID है तो यहां पर just college ID हो primary की है और यहां पर college ID जो है वो foreign की है टेबल कि दूसरे table में जाकरकर foreign की बन जाती है और इन दोनों के बीच में relationship बनता है तो इस तरीके से मैं डेटाबेस को create कर सकता हूँ अब यह जो डेटाबेस दिख रहा है इसको मैं चाहूंगा आप लोग स्क्रीन शॉट लेना इसका क्योंकि मैं इसको adjust कर दे रहा हूँ और आप लोग स्क्रीन शॉट ले लो और यह जो relationship बना हुआ है यह जो diagram बना हुआ है यह इस डेटाबेस का डाइग्राम है ऐसा बना देते हैं ठीक है आप लोग स्क्रीन शॉट ले लो नीचे जो इया डाइग्राम दिख रहा है उसको मैंने डेटाबेस में ऐसा बनाया एक्सेस में दो टेबल बनाये तीन-तीन कॉलम बनाये और relationship बनाने के कुछ कुछ रूल होते हैं ठीक है अगर one to many और many to one relationship है तो अलग से टेबल नव बना करके कॉलम एड कर दिया जाता है और relationship बना लिया जाता है लेकिन many to many relationship है तो एक नया टेबल क्रिएट किया जाता है उसको बाद में देखेंगे कि relationship को कैसे में convert करते हैं तो यहां पर आपने देखा कि यह डागराम को कैसे database में convert किया गया क्लियर है इसी चीज़ को मैं Oracle में भी करके दिखाऊंगा भी थोड़े दिर पर आप आपने screenshot ले लिया है तो मैं आगे बढ़ता हूं मैं आगे बढ़ता हूं अब बात करते हैं औरेकल की औरेकल में अगर मैं औरेकल ओपन करूं यह मैंने औरेकल ओपन करके रखा है इसी database को मुझे अगर औरेकल में बनाना है तो मैं कुछ इस तरीके से बनाऊंगा सबसे पहले एक student का table बनाते है create table student इसमें तीन कॉलम बनेगा s2 id यह होगा number फिर होगा s2 name यह होगा where care सभी को पता है कि where care कभी यूज़ करते हैं और कि उसके बाद होगा s2 a ddr यह भी होगा where care यह मेरा मैंने यह line लिखी ताकि एक table create हो जाए और जैसे ही मैं यह पर enter करूंगा तो यह message देगा अगर कोई error नहीं होगा तो table created ऐसा message देदेगा यहां पर एक error है क्या नाम से line 1 पर ने अच्छा student नाम का table पहले से ही बना हुआ है तो हम लोगे काम करते हैं कि इसका नाम student 1 रख देते हैं student नाम का table पहले से बना हुआ है इसलिए student 1 इसका नाम रख देते हैं ठीक है student 1 नाम से table create हो रहा है आपका table created अगर मैं देखना चाहता हूँ कि मेरे table create हुआ है की नहीं तो मेरे पास कमांड है select start from मेरे पास student 1 नाम का table create हो गया तो आप ध्यान से देखे हो कि यहां पर create command मैंने चलाया यह create command हम क्यों चलाते हैं table बनाने के लिए और वो table यह है तो अगर मैं आपको बोलना है अगर मुझे बोलना है कि student नाम का table बनाओ जिसमें यह होगा student का address होगा phone number होगा enrollment number होगा इतना सब बोलने की बजाए मैं यह छोटा सा diagram आपको बना के देदूँगा आप असानी से इसको देख करके table बना सकते हूँ सेम वैसे ही अगर मुझे college नाम का table बनाना है तो मैं यहां पर command चलाओंगा सबसे पहले clear screen कर देते हैं मैं command चलाओंगा create table college यहां पर मैंने लगाया call id यह होगा number यहां पर मैं लिख देता हूँ number में 3 और दूसरा होगा call name यह होगा where care यह मैं लिखा 10 bracket बन किया और यह college नाम का table create हो गया ठीक है अगर मैं देखता हूँ select star from tab तो मुझे यहां पर दो table created दिख रहे है student पहले से था college बना और student one बना तो मुझे काफी आसानी होगी अगर मैं यह diagram बना के देदूं तो आप आसानी से उससे table बना सकते हैं तो यह model का role समझ में यह diagram का अभी तक हम जो भी देख रहे थे हमने मैं फिर से brief कर रहा हूँ हम लोग के DBMS का ER model पढ़ रहे हैं ER model इसलिए पढ़ रहे है unit 2 का है course है यह model जब हम पढ़ते हैं तो ER model से हम ER diagram को बनाना और उसको समझना सीखते हैं और ER diagram क्यों जलूरी है क्यों important है क्योंकि किसी database का graphical representation होता है काफी आसानी से आप अपने बहुत बड़े database को दूसरे को बता सकते हो on paper लिख करके और आप जो भी लिखोगे वह एक भी चीज मिस नहीं करेगा as it is वैसा ही डाइग्राम वैसा ही डेटाबेस बनेगा जैसा आपने डाइग्राम बना के दिया है जबकि अगर मैं मुझ से बोल के बताऊं या किसी और तरीके से उसको बताऊं तो वह हो सकते हैं मैंने जो जो चीज बोली है उसमें से एकाज चीज वह मिस कर दे छोड़ दे या गलत बना दे और डेटाबेस में गलती होती है तो उसमें आगे जाके problems create होती है तो हमारा जो ER diagram है entity relationship diagram इसका basic उदेश यह है कि हम किसी डेटाबेस बड़े डेटाबेस को असानी से represent कर सकें दूसरे को बता सकें और इसको समझने के लिए और बनाने के लिए हम ER model पढ़ते हैं ER model में सारे नियम है कि ER diagram कैसे बनेगा entity को कैसे दिखाया जाएगा relationship को बनाने के लिए table कैसे बनेगा कब one to one होगा कब one to many होगा किसको one to one बोलेंगे किसको one to many बोलेंगे इस तरह के relationship यह सारी जो theory part है सारा concept है वो ER model पे है clear है तो आगे बढ़ते हैं हम लोग देखिए ER model में जो ER diagram बनाया जाता है उसमें कुछ basic shapes होते हैं जैसे rectangle रेक्टेंगल जो है वो entity को दिखाता है मतलब जब भी आप देखो rectangle तो आपको समझ में आजाएगा कि वो rectangle एक entity है और उससे हमको एक table ही बनाना है ellipse जो है उससे हम attribute को दिखाते हैं diamond से हम relationship को दिखाते हैं line से अप जो है उनके बीच का relationship के set को दिखाते हैं उसके बाद double eclipse जो है वो multi value attributes को दिखाता है एक multi value attributes क्या होता है बाद में discuss करेंगे मैं चाहता हूँ आप लोग इसका एक screenshot ले लो ताकि यह components है इन components से मिलकर ही जो आपका ER diagram बनता है यानि ER model में वो सारे rule regulation है जिससे आप ER diagram आसानी से बना सकते हो और दूसरे का बनाए हुआ ER diagram आसानी से समझ सकते हो तो इसका एक screenshot ले लो यह components of ER diagram है इसके बाद यह components को कुछ इस तरीके से दिखाया गया है इसका भी आप एक screenshot ले लो यह graphical representation है अच्छे दे समझ में आएगा relationship चाह टाइप के होते है one to one one to many many to one more many to many कौन से relationship को one to one बोलेंगे किसको one to many नहीं बोलेंगे किसको many to one बोलेंगे यह हम सीखेंगी यह model में है ठीक है attribute भी यहां पर दिखाया गया चाहर टाइप के होते हैं की attribute composite attribute multi value attribute यह सब चीजों को अभी जब आप जब तक आप example नहीं देखोगे तब तक आपको ठीक से clear नहीं होगा entity भी दो टाइप की होती है weak entity set और strong entity set तो अब हम लोग देखेंगे